हलो बच्चो मनोज गुपता एकडेमी में आपका स्वागत है बच्चो आज हम नादिर सास पाड़ एक संसरी सासन प्रणाली का परचे इसके बारे में अध्धन करने वाले हैं बच्चो तुमारे मन में कुछ प्रस्न जरूर आते होगे कि भारत के सवीधान में किस प्रकार का सासन विवस्ता है उसके अलावा संसरी सासन प्रणाली किसे कहिंते हैं कि हमार सिट रच्छ नाम तुम ने सुना हो मैं कि संसधी शासन परणा लिया है तुछ अलावा और प्रसन आते होंगे कि भारत के भारत हमारे देश में पारत के हमारे तुछ प्रहला मंत्री को ने छीटिक, हम्हारा देश के प्रणा मन्तरी प्येनि मोदी जी है तो भारत के प्रदान मंत्री ये पर तो अमरीका के प्रदान मंत्री क्यों नहीं है, वहां पे राष्ट अद्यज क्यों है, उसके अलावा और एक प्रस्ण तुमारे मन में आता होगा कि संसदी सासन परणाली और अद्यची सासन परणाली में क्या अंतर है, उपर जो पर रूप एक दूसरे से अलग-अलग है हर एक देसका सासनप्रणाली जो है अलग-अलग है। मुख्य अंगो के संखेप में चानकारी प्राप्त करेंगे। सासन सहस्ता के अंग, सासन सहस्ता के तीन अंग है, विधान मंडल, कारेकारी मंडल और न्यायपालिका, विधान मंडल जो है कानून बनाने का कारे करता है, कारेकारी मंडल जो कानून बनाया जाता है उसको लगु करने का कारे करता है, और न्यायपालिका जो है न्यायप्रद करने की कार्य करती हैं सभी दान द्वारा ये तीनों अंगों के कार्य और सिमाएं निर्धारित की गई है और इसका सोरूप एक इस सोरूप का है इस पर सासन संस्ता सरूप सासन संस्ता का सोरूप निश्चित होता है इससे पतार चलता है हमारा सासन संस्ता कैसा है इसके आधार पे सासन प्रणाली से बढ़े मुख्य दो प्रकार दिखाई देते हैं पहला है संसदी सासन प्रणाली दूसरा है अधची सासन प्रणाली सबसे पहला है संसदी सासन प्रणाली संसदी सासन प्रणाली मुख्यत इंगलेंड में विक्सित हुई इंग्लेंड का जो सभीधा ने आ लिखी ते उसको लिखा नहीं गया है, आज वहाँ सासन का कारिया रूर संखेतों के आधार पे चलता है, जैसे पहले का जो नियम ता उसी नियम के आधार पे चलता है, पारलामेंट वहाँ की उतक्रांद संस्ता है, पारलामेंट के आधार जो किया जाता है सासन किया जाता है मरी जोकदान दोनों में समांता पाये जाती है लेकिन तो अभी और कुछिंस थोड़ा अलग है तो हम सब से पहले संस्थी सासन परणलिू सांसन्दी सासन्द परणाली मतलब होता है को संसत कहा जाता है तो संसंद में 3 प्रमुख होता है, पहले राष्ट्रपति उपसे ऊपर होता है उसके बाद लोगसभा और राज्यसभा और सभी को मिला कि संसद का निर्वार होता है दुसरा है संसर में लोग सभा के जो प्रतिनिद्य होते हैं उसका चुनाव जंदध्वारा किया जाता है इसकी यह विशेश्टा है और इस सदन के सदस्यों की संख्या निर्धारी को तो यह ऐसा नहीं है के कभी 200-400-300 एफ समया जब भी चुनाव होता है तो उतने संख्या मे निर्धायरत समया और लोगसभा का चुना होता है तो इन चुनाओं में सभी राजनीतिक दल सभागी होते हैं सभागी होते हैं इन चुनाओं में जिस राजनीतिक दल को आदे से ज्यादा से ज्यादा सिट मिलता है और जीत जाता है जिस दल को बहुमत प्राप्त होता है उस दल की क्या बनती है सरकार में जिसको आदे से ज्यादा सिट मिल जाती है ओ दल उसको बहुमत प्राप्त होता है और उसका सरकार बनता तो इस समय किसकी सरकार है BJP की सरकारे. क्यों सरकारे? क्योंकि इनको जब चुनाव हुआ, चुनाव में आधर साधिक सी प्राप्त हुई थी. कई पर ऐसा भी होता है कि किसी एक दल को भाहमत नहीं प्राप्त होता है तो ऐसे में क्या करते हैं? कि कुछ भाहमत दल आपने आपको मिला लेते हैं, जो पवुमत राजनी नितिक दल होते हैं, तो राजनी नितिक दल क्या करते हैं, अपना पहुमत सिधकरते हैं, जैसे किसी को 30 मिला है, किसी को 20 मिला है, और किसी को 10 मिला, तो सम मिला के किपने हो गए? 60, तो 60 जो है 50 से ज़ाद हो गए, इस प्रकार गडबंदन करके वो अपना सरकार स्तापित करते हैं, उसी को गडबंदन सरकार कहा जाता है इस परकार जंता द्वारा चुने गए प्रतिनिती विधान मंदल के सद्ध से बन जाते हैं और विधान मंदल के बाद सद्ध से बनने के बाद जिस राजनितिक दल को बहुमत प्राप्त हो जाता है तो उस दल का सरकार बना सकता है और जिस देल को बहुमत प्राप्त होता है उस देल के नीता जो है जिसको सबसे ज़्यादा वोड मिला रहे था उसको प्रधान मंत्री बनता है और वह अपने कुछ सहयोग्यों को चुनता है मंत्री के पत के लिए और इस तरह से मंत्रियों को चुनके वह मंत्री मंदल में कारिकारी मंडल के रूप में उसे कामुन ुत्रुद करना पड़ता है करना परें और दूसरा विधान मंडल के प्रति उत्तरदाई होते हैं, यानि जो भी कुछ हुआ उसकी जिम्हेदार कोन होते हैं, प्रदान मंद्रियों, मंद्रि मंदल, इसका रार्थ यह है कि मंद्रि मंदल को विधान मंदल के अधिन रहकर सासन चलाना होता है, मंद्रि मंदल जो रहते हैं, विधान मंदल की नीच में को में कुछ भी कानु लागू कर सकते हैं नहीं उनके लिए कुछ नियाम दोफ Quem इसने सांसधिया सार्वासन्पर्णाली को उत्तरताई सांसंपर्णाली करहा जाता है सामोइक उत्तरताईत उन सांसदी शाषजय की प्रमूखा किसी भी भाग का निर्णय, राज्य का निर्णय माल लिया जाता है, इस निर्णय का उत्तरदाईत्व संपुण मंत्री मंदल का उत्तरदाईत्व होता है, उसे प्रतेच रूप में कैसे लाये जाता है, इसको हम उतारन के साथ मिचित, आगे के जो दो पाट उसमें आप इसका मतलब यह है कि जब तक कारेकारी मंदल को विधान मंदल का समर्थन प्राप्त रहता है तब तक कारेकारी मंदल और प्रधान मंदल पत्पय बना रह सकता है अगर विधान मंदल को या समसत को इसका लगता है कि कारेकारी मंदल या प्रधान मंत्री या मंत्री मंदल अच्छी तरह से कारे नहीं कर रहे हैं तो समसत क्या करेगा कि आव विश्वास का प्रस्ताव पारित करके उन्हें सत्ता से हटा सकता है अब अविश्वास प्रस्ता अमियंत्रा रखने का प्रभावी साधन माना गया है संसती सासन प्रणाली में संसा दत्वा विधान मंडल को सर्वस्रेष्ट माना गया है विधान मंडल को इसका भी कारण है कि लोगों द्वारा चुले गए जो प्रधिनी दीजों नेता होते हैं वो चुले गए वो क्या करते हैं आम आदमी को जो अपेच्छा रहता है वो सरकार के सामने रखते हैं और किसी छेतर में मालो सड़क हुआ या बिजली या सरकार के आपते हैं और लोगों काणून बनाए के लिए उपकरम चलाते हैं संसत लोगों के प्रतिनिदियों का सदन होने के कारण और जन्ता के सर्वसेश अधिकार को व्यक्त करने के कारण संसत का जो अस्थान ये सर्वस्रेश्ट है संसत प्रतिनिती जो नेता होते हैं उसका सदन होने के कारण जन्ता को सर्वस्रेश्ट अधिकार देने के कारण जो संसत का स्थान सबसे उचा है अतो इस सासन प्रणाली को संसती सासन प्रणाली कहते हैं संसती सासन प्रणाली को हमने क्यों सिकार किया भारत ने संसदी सासन प्रणाली को सिपार के उसके पीछे कुछ कारण है पहला कारण है कि जिस समय हमारे देश में अंग्रेजों का सासन था उस समय हमारे देश में संसदी सासन प्रणाली थी परिशो ने इस प्रणाली के माधन से हमारे देश को चलाना शुरू किया था इस अभीधान बनाने वाले थे उन्होंने इस प्रणाली को भारत की परस्तिति के अनुगूल है के अईसा उन्होंने उसमें बदलाभ किये थे संसदी सासन परणा नली में चर्चा परी चर्चा का उस्यर रहता है संसद में सारवजनिक हीतो संसद में अगर कोई भी नियम कानूल बनाना है जो जन्दा की भलाई किस पे उस प्रस्थनों पर चर्चा होती है सभी की समिछा हुए में के बार जो सही में वो कानून कर बन सकता है hum इससे संसत को और अधित निर्दोस और सचछन कानून बनाना संभव होते से क्या होता है संसत अच्छा पर सही कानून बना पाता है क्विशी स स्याष 181 इसासन ना चनाने का एक और अभी तक हमने संसती सासन प्रणाई प्रणाली है जिसको अधेची सासन प्रणाली कहते हैं, अमरीका में अधेची सासन प्रणाली है, यह प्रणाली संसेदी सासन प्रणाली से भिणने, अलग है, विदान मंडल से कारकारी मंडल निवलिकते रहता है, विदान मंडल से कारकारी मंडल दो है, अलग रहता है, और और जिसमें कारकारी या राष्टा ध्याट सिधे चंता द्वारा चुना जाता है। इस प्रणाली को अधची सासन प्रणाली कहा जाता है। सासन सस्ताओं के तीन अंग इस प्रणाली में एक दुसरे से स्वतंद्र होते हैं। परवन्टुपो उनके कालों में एक सुत्रता रहेगी इसके लिए आवस्यक पारस्परित संपन्द भी रहते हैं अमरीका ने इस आसन परणाली का अंगी कार किया है अंगी कार करना मतलब स्विकार किया अमरीका ने अधिची सासन परणाली को स्विकार किया है और इस आसन परणाली की कुछ निम्ने विसेश्था है पहला विश्यस्ता है अधिछी सासन प्रणाली में विधान मंडल और कारकारे मंडल सीधे एक दुसरे पनीरभर नहीं होते हैं विधान मंडल के एक सदन का चुनाव सीधे जनता द्वारा तो राष्ट अध्यच्य का चुनाव भी सीधे जनता द्वारा ही किया जाता है राश्त अध्यक्ष कारकारी प्रमुक होते हैं और उन्हें कानून का कारण्योयन करने के साथ अनधिकार भी प्राप्त होते हैं दूसरा है अधेचैस आसन प्रणाली में इस प्रकार की सरचना होने पर भी विदान मंडल और कारकारी मंडल इक दुसरे पर नियंद्रnd रख सकते हैं एक दुसरे के नियंद्र रखने के उत्तरदाई आसन पधती सासन चलाया जा सकता है सरसदी और अदेशी सासन प्रणाली के अत्रित कुछ अन्य सासन प्रणाली भी है जो प्रांस, स्विजर लेंड, जर्मनी आधी देशों में इनसे अलग सासन प्रणाली है भिन्य सासन प्रणाली है विपेन्य देश अपनी प्रस्ति के अनुकूल अलग अलग सासन प्रणाली का उलंब करते में दिखाई देते हैं यानि उनके देश में अलग सासन प्रणाली लागू किया गया, वो अलग सासन प्रणाली को मान दे हैं अगले पार्ट में हम बारतिय संसत की सरचना, कारेपनाली और भूमी का आभी परमध्यन करेंगे इस तरह का वीडियो देखनी के लिए लाइक कीजिए, सेयर कीजिए, वो सब्सक्राइब कीजिए